नमस्ते, मैं doctor Vijay Kumar Mane, MD homeopathy, founder chairman of modern homeopathy private limited. हम पूरे भारतवर्ष में काम कर रहे हैं। Modern homeopathy की खासियत है कि जो जो बीमारियां लाइलाज बताई जाती है उन सभी बीमारियों के ऊपर Modern homeopathy के यहाँ उपचार होते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं rheumatic heart disease की। Rheumatic heart disease ये ऐसी बीमारी है, ज़्यादातर ये बीमारी छोटे-छोटे बच्चों में होती है, जिसमें हृदय के जो वॉल्स होते हैं, झड़पें होती है, वो झड़पें खराब हो जाती है। Rheumatic heart disease का कारण स्ट्रेप्टोकोकस नामक जीवाणु होता है, ऐसे समझा जाता है। वो स्ट्रेप्टोकोकस नामक जो जीवाणु है उसके कारण बच्चों में बुखार आता है और सभी सांधों जो जॉइंट्स है, छोटे या बड़े जॉइंट्स में जकड़न होती है, सूजन आती है। उससे पहले गले में खिचखिच होती है, गला खराब होता है और थ्रोट इन्फेक्शन उसको बोला जाता है और वो गलत तरीके से ट्रीट किया जाता है या एंटीबायोटिक से ट्रीट किया जाता है और उसके बाद जो जॉइंट्स है वो पकड़ जाते हैं, उसके साथ बुखार आता है और उसके बाद जो रुग्ण पर्टिकुलर जो रुग्ण होता है उसका heart अफेक्ट होता है, उसके जो heart के जो वॉल्स होते हैं वो वॉल्स अफेक्ट होते हैं और धीरे-धीरे वो वॉल्स खराब होना शुरू हो जाता है और वॉल वो खराब हो जाती है, उसके अंदर वेजिटेशन डेवलप हो जाते हैं या उसका कैल्सिफिकेशन हो जाता है और वॉल वो काम करना कम होता है या बंद होता है। ये बीमारी के समुच्चय लक्षण समुच्चय को rheumatic heart disease ऐसा बोला जाता है। Rheumatic heart disease ये बीमारी के लक्षणों में बहुत बार रुग्ण में रुग्ण हिस्ट्री देता है कि मेरा गला दुख रहा था या जॉइंट्स में सूजन आई थी, उसके साथ बुखार आया था और उसके बाद कुछ दिनों के बाद या कुछ सालों के बाद रुग्ण बताता है कि मेरी सांस फूल रही है, हृदय में अनियमित ऐसी एबनॉर्मल आवाज़ें आ रही है, बुखार आ रहा है, वेट लॉस हो रहा है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, ऐसे लक्षण वेग लक्षण दिखते हैं। इसका डायग्नोसिस करने के लिए टू डी इको नामक जो टेस्ट है वो टेस्ट में या कलर डॉपलर जो टेस्ट है, कलर डॉपलर में पता चलता है, कार्डियक डॉपलर में, कि रुग्ण के जो झड़पे हैं, हाँ, एओर्टिक वॉल्व या माइट्रल वॉल्व में प्रॉब्लम आया है, वेजिटेशन डेवलप हुई है और वॉल्व खराब हुए है, ऐसा पता टू डी इको या कलर डॉपलर से, कार्डियक डॉपलर से पता चलता है। एक प्रमुख डायग्नोसिस इससे होता है। उसके साथ ईसीजी निकालना, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम निकालना, कुछ बार ट्रेडमिल टेस्ट करने के लिए बताते हैं और खून की जांच करने के बाद पता चलता है कि ये पर्टिकुलर रुग्ण को rheumatic heart disease हुआ है, उसके वॉल्व खराब हुए हैं। कन्वेंशनल treatment में कोई treatment नहीं है, वॉल्व एक बार खराब हो गए तो वॉल्व रिप्लेसमेंट की ही सलाह दी जाती है, रिपेयर नहीं होता। लेकिन Modern homeopathy के पिछले 29 साल से मैं, जो मेरा तजुर्बा ये बताता है कि जो वेजिटेशन है वॉल्व में वो रिपेयर हो जाते हैं, वॉल्व्स पूरी तरह नॉर्मल हो जाते हैं। हमारे पास ऐसे केसेस है जिनको हमने ट्रीट किया है homeopathic medicine से, जो अपना रिसर्च बेस्ड medicine है, कि ये वॉल्व पूरी तरह रिपेयर हो जाता है। विथ रिपोर्ट पता चलता है कि वॉल्व ये रिपेयर हो गया है। rheumatic हार्ट डिसीज का प्रिवेंशन करने के लिए जब रुग्ण में गले में दर्द होता है, बुखार आता है, तो Modern Homeopathy के पास आना चाहिए, उसके लिए treatment लेना चाहिए। अगर बुखार, जोड़ों में दर्द, गले में खिचखिच या गले में दर्द होता है, खाना कम जाना, ऐसे लक्षण दिखते हैं, तो तुरंत Modern Homeopathy की treatment लेनी चाहिए। Modern Homeopathy की treatment ये बीमारी का रोकथाम कर सकती है, ऐसा हमने पिछले उनतीस साल में देखा है।